हेलो बच्चों, मेरा नाम है चंदन गोयल और आज हम लोग JEE 2022 June attempt को एनालाइज करने की कोशिश करेंगे। हम लोग ये समझने की कोशिश करेंगे कि किस चैप्टर में से ज़्यादा क्वेश्चंस आए, कौन से चैप्टर की वेटेज कम रही, कौन सा चैप्टर आपको अगली अटेम्प्ट के लिए ज़्यादा फोकस करना है। देखो बच्चों, इस बात का ध्यान रखना कि ये हमारे 2022 जून अटेम्प्ट का एनालिसिस है और इस चीज़ की कोई गारंटी नहीं है कि ये पैटर्न हमारी अगली अटेम्प्ट जुलाई अटेम्प्ट में भी रिपीट होगा, but still it will give you deep understanding कि आज की डेट में एनटीए किस तरह से पेपर सेट कर रहा है। इससे आपको मदद मिलेगी कि अगर आप किसी चैप्टर को, किसी टॉपिक को अंडर एस्टिमेट कर रहे हो तो उस पर फोकस करना है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि टॉप पांच ऐसे कौन से चैप्टर थे जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए। हमारे पास सबसे ज्यादा क्वेश्चंस मैं देखूं तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं, 25 प्लस क्वेश्चंस। बच्चों 12 पेपर्स, 25 प्लस क्वेश्चंस, यानी कि एटलीस्ट 2 क्वेश्चंस पर पेपर। करंट इलेक्ट्रिसिटी ठीक है, एक बड़ा चैप्टर है तो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस बनते हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी को आप लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के साथ, कैपेसिटर के साथ कहीं ना कहीं लिंक कर सकते हो, जरूरत पड़ने पे थोड़ा बहुत आप कहीं ना कहीं मैकेनिक्स के साथ लिंक कर सकते हो, but still 2 questions per chapter is really really big number. जब आपके पास टोटल 25 क्वेश्चंस आ रहे हैं और करंट इलेक्ट्रिसिटी में लगभग गारंटी हो रही है कि 2 क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे, तो बच्चों पूरा ध्यान रखना कि ये चैप्टर चाट जाओ। कोई भी टाइप, कोई भी वैरायटी, कोई भी जुगाड़, कोई भी शॉर्टकट इस चैप्टर का आपका छूटना नहीं चाहिए। उन पॉइंट्स को जो आपके वीक हैं इस चैप्टर में, जो कोई फॉर्मूला भूल रहा है, उनको बहुत अच्छे से तैयार कर लो अगली अटेम्प्ट के लिए। और हाँ, इस चैप्टर के पिछली अटेम्प्ट में, जून अटेम्प्ट में जो भी क्वेश्चंस आए हैं उनको 2 बार एटलीस्ट कर लो, क्या पता अच्छी किस्मत हो वही टाइप रिपीट हो जाए। इसके बाद सबसे ज्यादा सरप्राइजिंग मेरे लिए था work energy and power. Physics के प्लस वन के छोटे चैप्टर्स में से एक, सबसे आसान चैप्टर्स में से एक, फिर भी उसमें 20 plus questions, almost 2 questions per paper. In fact कईयों में 3 भी आए हैं और कईयों में 1 भी रहा होगा। That doesn't matter, but look at the number of questions. छोटे से चैप्टर से 20 प्लस क्वेश्चन। और लॉजिक सिंपल सा है भैया कि इसके साथ आप लॉज ऑफ मोशन को कनेक्ट कर सकते हो। लॉज ऑफ मोशन अपने आप में बड़ा चैप्टर है, इनफाइनाइट मैनी क्वेश्चंस बनते हैं, बट जब आप वर्क बाय एनर्जी के थ्रू पूछते हो तो दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाता है। एग्जामिनर को पेपर सेट करते हुए दो चैप्टर्स को कंबाइन करना आसान हो जाता है। फाइन। इसके बाद देखते हैं हमारे पास rotational motion, system of particles and rigid body.
15 questions, one question on an average, one question per paper. कोई खास बात नहीं है, बड़ा कॉमन सा ट्रेंड है, रोटेशन मोशन बड़ा चैप्टर है। बट हाँ बच्चों, ध्यान रखिए कि इस चैप्टर में जो क्वेश्चंस आ रहे हैं ना, बहुत टिपिकल नहीं आ रहे। आपको ये सोच के तैयारी नहीं करनी कि आप एडवांस की तैयारी करो। Focus on easy questions and medium level questions, वही पूछे जा रहे हैं। आपको बेसिक्स सारे याद हैं, आपको सेंटर ऑफ मास, आपको moment of inertia, basic torque की calculations, conservation of angular momentum, ये टॉपिक्स आपको आते हैं। तो मुझे नहीं लगता कि आप इस चैप्टर में आने वाले क्वेश्चन को छोड़ दोगे। बहुत टिपिकल क्वेश्चंस के लिए सेकंड अटेम्प्ट के लिए फोकस मत करिए। हाँ, एडवांस की तैयारी कर रही हैं तो जितना मर्जी फोकस करिए, कोई कंसर्न नहीं है। इसके बाद बच्चों अल्टरनेटिंग करंट वंस अगेन आपके लिए एक रिलैक्सिंग कूल करने वाला फैक्टर यहाँ पे है। भैया इसमें आपके पास 15 प्लस क्वेश्चंस, अगेन बच्चों छोटा chapter, limited number of types and still scoring chapter बन जाता है। तो take note of this and कोशिश करिए कि अल्टरनेटिव करंट भी आप अच्छे से डाइजेस्ट कर जाओ, कुछ भी बचे ना। सीरीज कॉम्बिनेशन कुछ बार, मतलब आई कांट से कि हर बार, बट कई बार पैरेलल कॉम्बिनेशन का भी कोई ना कोई क्वेश्चन मेंस में आया हुआ है। तो please focus on RCL parallel combinations also. कोई टिपिकल क्वेश्चंस नहीं, but basic questions of parallel combination भी आपको करने चाहिए। Next, electromagnetic waves, plus two का सबसे छोटा चैप्टर, गिनती के 4-5 पेजेस का चैप्टर है और भैया गारंटीड है कि इसमें से क्वेश्चन आएगा ही आएगा। लेकिन देखिए 15 प्लस क्वेश्चंस आ रहे हैं फर्स्ट अटेम्प्ट में, और ये ट्रेंड इस अटेम्प्ट का या इस साल का नहीं है। मेरी ऑब्जर्वेशन है कि पिछले कई अटेम्प्ट्स में पिछले 3-4 साल से लगातार ई एम वेव्स में से क्वेश्चन आ ही रहा है, डेफिनेटली आ रहा है। और होता क्या है, जो बच्चे कहते हैं कि हमने एडवांस की तैयारी करनी है, एडवांस में तो ई एम वेव्स है ही नहीं है तो हम तैयारी करेंगे नहीं, तो एनटीए कहती है लो मजे, ना करो तैयारी, कटवा लो नंबर। सो बच्चों छोटा सा चैप्टर और स्कोर कंफर्म। और एक चीज और इस चैप्टर में बच्चों ओल्ड मेंस क्वेश्चन जरूर करके जाना। एक साल 3-4 साल पहले कुछ क्वेश्चंस ऐसे आए थे जो उससे पहले किसी बुक में थे ही नहीं, यूनिक क्वेश्चंस एनटीए ने पूछे थे। सो प्लीज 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 बढ़िया क्वेश्चंस जो हैं ओल्ड मेंस के वो ई एम वेव्स में से करके जाना। सारे फार्मूला याद करने हैं, डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे। ई एम वेव्स का पूरा स्पेक्ट्रम भी आपको यहाँ पे फोकस करना है। चलिए अब हम लोग देखते हैं कि कौन से chapters ऐसे थे जो हर पेपर में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड थे। मींस अगर मैं पिछली स्लाइड की बात करूं तो पिछली स्लाइड में हमारे पास नंबर ऑफ क्वेश्चंस थे कि किसमें ज्यादा क्वेश्चन आए, but this does not reflect कि क्वेश्चन यूनिफॉर्म आए हैं। जैसे अगर मैं ये कहूँ कि यहाँ पर system of particles and rigid body में से 15 क्वेश्चन आए हैं, तो ये संभावना है कि किसी एक पेपर में 3 आए हो और किसी में एक ही आया हो, ठीक है। बट यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ पे आई है वो हम इस स्लाइड से देख पाएंगे। देखिए बच्चों, इसमें सबसे ज्यादा जो मुझे मजेदार फैक्टर लगता है वो है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस, ठीक है। प्लस वन के गिने चुने छोटे chapters में से लगभग सारी की सारी केमिस्ट्री, जो कि आप लोग बहुत अच्छे से करते हो, बेसिक्स ऑफ केमिस्ट्री है। फिजिक्स में अगर केटीजी का एक क्वेश्चन आता है तो इससे अच्छा क्या हो सकता है। कुछ साल पहले तक मीन फ्री पाथ के साथ कभी कोई क्वेश्चन नहीं आया था, बट अब ऐसा कोई ट्रेंड नहीं है। हर एक फॉर्मूला, चाहे वो केमिस्ट्री में है चाहे नहीं है, उसके साथ रिलेटेड आपको सारे के सारे क्वेश्चंस करने हैं। सीपी सीवी, सीपी सीवी के बीच में रिलेशन, एवरेज ऑफ गामा, दो गैसेस को मिक्स किया है उसके लिए गामा की एवरेज वैल्यू, ये सारे क्वेश्चंस आपको बहुत अच्छे से बच्चों फोकस करने हैं। अब इसके बाद अगर हम देखें तो ये दो chapters मेरे लिए बहुत ही इंटरेस्ट में है। देखिए बच्चों, कम्युनिकेशन एज सच सीबीएसई के सिलेबस में ही नहीं है, प्लस टू के बोर्ड के सिलेबस में ही नहीं है, फिर भी कम्युनिकेशन में से हर बार क्वेश्चन आ रहा है भाई साहब, 12 प्लस क्वेश्चंस, यानी कि हर पेपर में एक क्वेश्चन गारंटीड है। छोटा सा chapter, limited number of questions, तो क्यों छोड़ना है इसको, बहुत अच्छे से अटेम्प्ट करिए। क्लियर? उसके बाद देखिए सेमीकंडक्टर्स, ये जो तीन chapters हैं ना, कम्युनिकेशन, सेमीकंडक्टर्स और पीछे मैंने बात की थी ईएम वेव्स की, जो सिर्फ एडवांस एडवांस सोचते रहते हैं ना, वो इन तीनों को छोड़ देते हैं और इसी चक्कर में अपना मेंस का पेपर गवा लेते हैं। देखो सेमीकंडक्टर में एक क्वेश्चन कंफर्म, कम्युनिकेशन में एक क्वेश्चन कंफर्म। अगर आप इसकी आज रात को भी बैठ के प्रैक्टिस करो तो ये दोनों chapters के दो दो सौ क्वेश्चन आज भी निकाल दोगे, ठीक है। और 200 क्वेश्चन निकालने के बाद मुझे नहीं लगता कि एनटीए में इतनी हिम्मत है कि आपसे कोई नई टाइप नया क्वेश्चन पूछ ले। तो भैया गिने चुने क्वेश्चंस, गिने चुने chapters अगर आप अटेम्प्ट कर रहे हो तो भी कुछ क्वेश्चन स्क्वायर हो जाते हैं। So please focus on, focus on these small chapters that carry actually more weightage in NTA exam. Clear? इसके बाद देखिए बच्चों, हमारे पास वेव ऑप्टिक्स, वेव ऑप्टिक्स में से 12 प्लस क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं है। थर्मोडायनामिक्स बड़ा चैप्टर कहा जा सकता है, 12 प्लस क्वेश्चन कंफर्म, कोई इश्यू नहीं है। Electrostatic potential, electrostatic potential plus यहाँ पे कैपेसिटर लिखा होना चाहिए था। ये जो आपका सेकंड चैप्टर है प्लस टू का, it contains about 15 questions, which means that कि हर पेपर में एटलीस्ट वन क्वेश्चन, कभी पोटेंशियल का, कभी कैपेसिटर का, कभी कॉम्बिनेशन का, व्हाट एवर इट इज। तो प्लस टू का चैप्टर है, आसान चैप्टर है, आप लोगों को प्लस टू वैसे भी प्लस वन से अच्छी आती है, तो बहुत अच्छे से इसकी भी अटेम्प्ट करिएगा। इसके बाद देखिए रे ऑप्टिक्स, और मैं साथ में इसको जोड़ूँगा wave optics, ray optics and wave optics. Wave optics में बच्चों कोई मुश्किल क्वेश्चन बनते नहीं है, ठीक है। लिमिटेड नंबर ऑफ फॉर्मूलाज हैं, लिमिटेड नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं, थोड़ा सा पाथ डिफरेंस वाले पार्ट पे फोकस कर लीजिएगा, क्वेश्चन कहीं नहीं जाने वाला, राइट। इसके बाद देखिए रे ऑप्टिक्स, ठीक है, इसमें क्वेश्चंस बहुत ज्यादा बनते हैं, बड़ी ज्यादा वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस हैं, बट स्टिल प्लस टू का चैप्टर है, आपकी टर्म टू का चैप्टर है, तो आप लोग बड़े मजे से इसको तैयार कर सकते हैं। कोई भी कमी पेशी है उसे कंप्लीट करिए और एक क्वेश्चन गारंटीड। देखो बच्चों, इस चीज का ध्यान रखिएगा कि ये जो हम एनालिसिस कर रहे हैं ये हमारा सिर्फ जून 2022 का एनालिसिस है। ये कोई गारंटी नहीं है कि एनटीए अगली बार भी यानी कि जुलाई में भी इस पैटर्न को रिपीट करेगा। बट हाँ, जैसे कुछ हमारे पुराने एक्सपीरियंस हैं उनको जोड़ते हुए मैं डेफिनेटली ये बात कह सकता हूं कि जो छोटे चैप्टर्स हैं that carry more weightage in these days, जैसे केटीजी हो गया, उसके बाद हमारे पास हो गया सेमीकंडक्टर्स, कम्युनिकेशन, ईएम वेव्स, इन चैप्टर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करिए, कम मेहनत और ज़्यादा रिजल्ट वाले ये चैप्टर्स रहेंगे। एंड इन द लास्ट हम उन चैप्टर्स के ऊपर बात कर रहे हैं जिनको कंपैरिजन में कम weightage. Don't underestimate these chapters, but of course these chapters carry less weightage in June 2022। जैसे अगर मैं यहां पर बात करूं वेक्टर्स, वेक्टर्स में मात्र तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं, और अगर मैं लॉजिकली सोचूं तो ये पूछने भी क्यों है? आप लोग नॉन मेडिकल के स्टूडेंट्स हो, वेक्टर की आपने मैथ्स में धज्जियां उड़ा रखी हैं और पूरी फिजिक्स में आप वेक्टर्स अप्लाई कर रहे हो, तो उसका एक स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछने का कोई खास मायने बनते भी नहीं है। और पुराना ट्रेंड भी यही है कि वेक्टर्स में से बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते हैं। Next, laws of motion, infinite many questions, ठीक है, फिर भी one question on an average, one question पर पेपर आ रहा है। 13 questions from 12 papers, one question per paper. लोग इन जनरल एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि भैया कि बड़ा चैप्टर है या मुश्किल चैप्टर है और पूरी की पूरी फिजिक्स इसी के ऊपर बेस्ड है, तो डेफिनेटली इसमें से ज़्यादा क्वेश्चन आने चाहिए। जनता लगी रहती है लॉज ऑफ मोशन को चिपकाने के लिए, उनको लगता है कि मुश्किल से मुश्किल क्वेश्चन कर लें और हमारी फिजिक्स स्ट्रांग हो जाएगी या मेंस का पेपर अच्छा हो जाएगा। नो डाउट फिजिक्स स्ट्रांग हो जाएगी, बट मेंस के पेपर में बेटा जो लॉज ऑफ मोशन है एक लिमिटेड वेटेज कैरी करता है। ऐसा नहीं है कि आपको इसमें से चार पांच क्वेश्चंस आने वाले हैं और आप इस पे दिन रात, अभी लास्ट के दिनों में दिन रात इसी के ऊपर लगे रहो, बिल्कुल नहीं। Next we have mechanical properties of fluids.
इसमें भी डिसेंट क्वेश्चंस आए हुए हैं, बेशक चैप्टर बड़ा है but decent question, one chapter on an sorry one question on an average पर पेपर आया हुआ है। तो और मजे की बात यह है कि इसमें कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं आते हैं, ठीक है। अगर आपको ओवरव्यू सा भी पता है, आपको फॉर्मूला फॉर्मूलाज ओवर ओवर से पता है, तो भी यूं समझो कि आपको अगर बोर्ड लेवल के भी क्वेश्चंस याद है तो मैं मानता हूं दे आर 60-70% चांसेस कि आप इस चैप्टर में से क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लोगे। And last but not least S H M and wave motion, इन दोनों में से बच्चों पिछले कुछ अटेम्प्ट्स में लगभग यही ट्रेंड चला आ रहा है कि इनकी वेटेज अब लिमिटेड हो गई है। आप देखो कि इन दोनों को एक कंबाइंड चैप्टर मान के चलो, ऑसिलेशन प्लस वेव्स को, तो आपको on an average one question पर पेपर मिल जाएगा। कोई जमाना हुआ करता था जब वेव मोशन में से तीन-तीन क्वेश्चन भी आया करते थे, अब ये ट्रेंड लगभग चेंज हो चुका है। अब एक से ज्यादा क्वेश्चन वेव मोशन से नहीं आता। और वेव मोशन में भी अगर आप देखोगे तो लिमिटेड टाइप्स ही हैं, गिने चुने टॉपिक्स हैं, सीधे सीधे क्वेश्चंस बनते हैं। अगर आपको थ्योरी अच्छे से याद है, बेसिक फार्मूलाज अच्छे से याद हैं, तो मुझे नहीं लगता कि वेव मोशन में से आपको कोई भी दिक्कत आएगी। क्लियर? तो एक चीज याद रखिए कि आपने जो गलतियां पिछली अटेम्प्ट में की हैं, कोई टॉपिक आपने छोड़ा था, कोई चैप्टर आपने छोड़ा था, और यहाँ पे हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि उस चैप्टर में से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो आखिरी कुछ दिनों में उस चैप्टर के ऊपर जरूर फोकस कर लिए कर लीजिएगा। अगर अभी भी आप ऐसा नहीं करते तो भैया बेवकूफ़ी होगी, अपने पैरों पे कुल्हाड़ी मारना खुद आप करोगे। तो मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं, अगला अटेम्प्ट शानदार रहे और आपका परसेंटाइल पिछले अटेम्प्ट से कई गुना बढ़ जाए। All the best to all of you. नमस्कार।